इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे BLS E SERVICES के बारे में, जिसने कि अपने क्वार्टर वन के नंबर्स को ड्यूरिंग मार्केट आवर्स में पब्लिश कर दिया था। तो चलिए देखते हैं इस बार के नंबर्स कैसे रहे। तो कंपनी ने सिर्फ और सिर्फ क्वार्टर वन को लेकर अनाउंसमेंट करी, इसके अलावा अनदर कोई भी अनाउंसमेंट हमें देखने को नहीं मिल रही। डिविडेंड, बोनस, स्प्लिट को लेकर कोई भी अनाउंसमेंट नहीं हुई, सिर्फ और सिर्फ क्वार्टर वन के नंबर्स को कंपनी ने पब्लिश किया। तो डिटेल्स आपके सामने और तो डिस्कस करेंगे कंपनी के कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट। सारे अमाउंट लाख में हम लोग इन करोड़ में डिस्कस करेंगे। क्वार्टर वन की अर्निंग से फोर की, देन लास्ट ईयर का क्वार्टर वन का डेटा आपको थर्ड कॉलम में देखने को मिलेगा। बात करते हैं सीधा टोटल इनकम की, जो कि इनकम फ्रॉम ऑपरेशंस और अदर इनकम दोनों को ऐड करके आती है। तो ईयरली बेसिस पे इनकम कंपनी की 76 करोड़ से 82 पे आ गई, क्वार्टरली 78 से 82 पे। तो क्वार्टर प्लस ईयरली दोनों ही जगह इनकम बढ़ी है और इस कंपनी के ऊपर कोई भी मार्केट एस्टिमेट किसी भी ब्रोकर का अवेलेबल नहीं था। एक्सपेंसेस की बात करें तो 67 से 64 पे आ गई ईयरली और 64 करोड़ 29 लाख से 64 करोड़ 93 पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर। तो जिस तरीके से इनकम बढ़ी है, एक्सपेंसेस भी क्वार्टर प्लस ईयरली कंपनी के बढ़ गए। देन डिस्कस करते हैं कंपनी को टोटल प्रॉफिट या लॉस फॉर द पीरियड कितना हुआ। तो लास्ट ईयर क्वार्टर वन की अगर बात करी जाए तो टोटल प्रॉफिट थे कंपनी के अप्रॉक्स 5 करोड़ के, वो इस बार अप्रॉक्स हमें 12 करोड़ पे देखने को मिल रहा है और क्वार्टर फोर में कंपनी को 10 करोड़ के प्रॉफिट थे, वो इस बार 12 पे आ गए। तो इस बार जो BLS के प्रॉफिट है वो क्वार्टर और ईयरली दोनों ही जगह हमें काफ़ी ज़बरदस्त ग्रो करते हुए देखने को मिल रहे हैं। सेम रिफ्लेक्शन देखने को मिलेगा कंपनी के ईपीएस में, जो कि प्रॉफिट दोनों जगह बढ़े। तो ईपीएस भी 0.77 से 1.32 पे आ गए, क्वार्टरली 1.46 से 1.32 पे। तो ओवरऑल दोस्तों अगर आप देखेंगे तो इस बार के जो BLS के प्रॉफिट है, BLS ई सर्विस के, वो क्वार्टर और ईयरली दोनों ही जगह में बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं और मार्केट एस्टिमेट इस कंपनी के ऊपर अवेलेबल नहीं था। तो आपके पास BLS E SERVICES के कितने शेयर्स हैं कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बताएं। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।